तीन तलाक के मुद्दे पर all India personal law board ने साफ कर दिया है कि इस्लाम में तीन तलाक हराम है, लेकिन वह इस पर पाबंदी लगाने के पक्ष में नहीं है। दरअसल लखनऊ में आयोजित एक सेमिनार में पर्सनल लॉ बोर्ड के सचिव ज़फरयाब जिलानी ने कहा कि भले ही तीन तलाक को इस्लाम में सबसे बुरा माना गया हो, लेकिन उस पर पाबंदी लगाना शरीयत में दखलंदाजी है। उन्होंने कहा कि दारुल कज़ा को सज़ा देने का अधिकार नहीं है, इसलिए अगर कोई तीन तलाक को हथियार बनाता है तो कोर्ट और सरकार उसे सज़ा दे, जैसा पहले भी होता रहा है। उन्होंने कहा, हम मानते हैं कि तीन तलाक का फायदा उठाया गया है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि तीन तलाक को ख़त्म कर दिया जाए। एक प्रतिशत ही सही पर कई मामलों में तीन तलाक ने जिंदगी बचाने का काम भी किया है, जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तीन तलाक को लेकर मुस्लिम समाज में गलतफहमियां हैं, जिसे दूर करना चाहिए। यह हमारी गलती है कि हम निकाह से पहले लड़का-लड़की को उनकी जिम्मेदारियों से आगाह नहीं करते। आपको बता दें कि देश की सर्वोच्च अदालत में चल रहे मामले में तीन तलाक पर पाबंदी न लगाने के लिए all India Muslim personal law board पैरवी कर रहा है। तो तीन तलाक के मुद्दे पर ऑल इंडिया पर्सनल बोर्ड का कहना है कि तीन तलाक के मुद्दे पर लोगों में गलतफहमी है, इसलिए इसे गलत समझा जाता है। बोर्ड भी तीन तलाक को सही नहीं मानता, लेकिन इस पर पाबंदी के पक्ष में नहीं है। देखते रहिए DB Live.